नमस्कार दर्शकों, आपके साथ एक बार फिर से हाजिर हूं मैं विवेक शर्मा और आप देख रहे हैं उत्तर बंगाल एवं सिक्किम का 24/7 television news channel SK live. अब बढ़ते आज की प्रमुख खबरों पर विस्तार से।
दिल्ली से वापस लौटे सांसद राजू बिस्टा मेडिकल कॉलेज में कराया स्वास्थ्य परीक्षण। हाल ही में दिल्ली से लौटे दार्जिलिंग के सांसद राजू बिस्टा बुधवार को उत्तर बंगाल मेडिकल कॉलेज व अस्पताल में अपना शारीरिक जांच कराया। आज उत्तर बंगाल मेडिकल कॉलेज व अस्पताल में राजू बिस्टा का स्क्रीनिंग किया गया। गौरतलब है कि lockdown के पांचवें चरण में विमान परिसेवा शुरू होने के साथ ही 28 मई को दार्जिलिंग के भाजपा सांसद दिल्ली से बागडोगरा एयरपोर्ट पहुंचे। इसके बाद वे सिलीगुड़ी में होम quarantine में थे। आज अपना शारीरिक परीक्षण करने वे मेडिकल कॉलेज पहुंचे। इसके बाद सांसद ने पत्रकारों को बताया कि सरकारी होम quarantine में किस तरह की परिस्थिति है, इसके बारे में राज्य सरकार को कुछ पता नहीं है। साथ ही उन्होंने एक बार फिर दोहराया, बंगाल सरकार कोरोना के लड़ाई में समर्थ नहीं है। सांसद राजू बिस्टा ने आगे कहा कि वे कुछ दिनों पहले दिल्ली से लौटे थे, कुछ दिन खुद को होम quarantine में रखे थे, इसलिए आज वे खुद का स्वास्थ्य परीक्षण करने वहां पहुंचे हैं।
जो यहाँ की हेल्थ प्रोटोकॉल है वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट की जो भी है, 28 तारीख डे 1 जब से मैं आया उसका पूरा पालन कर रहा हूँ ईमानदारी से। परसों हमारे पास फ़ोन आया था मेरे सेक्रेटरी के पास कि जितने भी लोग आप लोग दिल्ली से आए हैं आप आकर के अपना स्क्रीनिंग और टेम्परेचर चेक करिए। तो कल दोनों साथी मेरे आकर के अपना स्क्रीनिंग उन्होंने किया। मुझे लगा ये मेरा भी फ़र्ज़ बनता है, ऑल्दो मेरे को ऐसा कोई सिम्टम्स भगवान की दया से अभी तक नहीं हुआ, उसके बावजूद भी मैं आकर के आज अपना एज पर प्रोटोकॉल जो भी डायरेक्शन मुझे मिला था यहाँ स्क्रीनिंग कराया, टेम्परेचर चेक किया और सब कुछ नॉर्मल है। और बाकी यहाँ के डॉक्टर और प्रिंसिपल उनसे भी काफ़ी देर तक बातचीत हुई, तो डॉक्टर अपनी तरफ से पूरी मेहनत से प्रयास कर रहे हैं कि इस बीमारी से हम लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बचा सके और कम से कम जो है अपने क्षेत्र को इस COVID-19 के कारण इफेक्ट हो। देखिए, ये सब काम मुझे ऐसा लगता है हम कहीं ना कहीं देर कर रहे हैं। ये सब काम बहुत पहले हो जाने चाहिए थे। अभी बहुत सारे माइग्रेंट हमारे लेबर हैं, जो श्रमिक है, स्टूडेंट है या जो पेशेंट जो इलाज कराने गए थे वो अपने क्षेत्र को लौट चुके हैं। और आज स्टेट गवर्नमेंट कोई भी इनिशिएटिव लेती है, मैं उसकी हमेशा प्रशंसा ही करूंगा, क्योंकि आज जो कुछ भी कर रही है भले ही देर से ही सही, वो हमारी आम जनता लोगों के हित के लिए है।
आज देखिए, एक सबसे बड़ी जो कमी मुझे यहाँ दिखती है नॉर्थ बंगाल में, आज आसपास के सारे ज़िले के सैंपल भी टेस्ट होने के लिए यही आ रहे हैं, मरीज़ भी जो है इलाज के लिए यही आ रहे हैं। मैंने राज्य सरकार में जो है चीफ मिनिस्टर को भी ये पत्र लिखा है और मैंने हेल्थ मिनिस्टर को भी ये सजेस्ट किया है, नॉर्थ बंगाल के अंदर में जो 8 ज़िले हैं, हर ज़िले में जो है ये सैंपल की Testing होनी चाहिए। हर ज़िले के अंदर में कम से कम एक एक अस्पताल होना चाहिए जहां मरीजों का जो है इलाज हो। उससे क्या होगा कि अभी जो सारा प्रेशर जो है जो सिलीगुड़ी में आ रहा है, तो उस प्रेशर से जो है हम लोग बच पाएंगे और उसके कारण हम इस Coronavirus महामारी से काफ़ी हद तक जो है लड़ने में हमारा क्षेत्र दार्जिलिंग भी सुरक्षित रहेगा।
राजू जी, क्या आपको लगता है यहाँ पे जो सिलीगुड़ी में जो quarantine सेंटर है वो और थोड़ा बढ़ना चाहिए जो है अभी तक?
देखिए, मैं नंबर्स पे नहीं जाऊंगा। जो मेरी रिपोर्ट है, मेरे पास जो अभी तक रिपोर्ट है, 40 quarantine सेंटर बने हैं हिल में और अपने तराई में मिला करके, सिलीगुड़ी और खोरीबारी और पानी टंकी सब क्षेत्र मिला करके।
जलपाईगुड़ी की तीस्ता नदी पर बने पुल को बम से उड़ाने की धमकी, पुलिस कंट्रोल रूम में फोन आने के बाद हरकत में पुलिस, एक गिरफ्तार, पुल के आसपास सुरक्षा बढ़ाई गई। जलपाईगुड़ी की तीस्ता नदी पर बने पुल को बम से उड़ाने की चेतावनी भरा फोन पुलिस कंट्रोल रूम में आने के बाद बुधवार को पूरे जिले में अफरा तफरी मच गई। दरअसल बुधवार को जलपाईगुड़ी पुलिस कंट्रोल रूम में एक फोन आया, जिसमें दोपहर 2:30 पर जलपाईगुड़ी की तीस्ता नदी पर बने पुल को बम से उड़ा देने की चेतावनी दी गई। इस फोन के बाद पुलिस हरकत में आ गई। पुलिस की एक विशेष टीम बॉम्ब स्क्वाड दस्ते के साथ जलपाईगुड़ी की तीस्ता नदी पर बने पुल के आसपास के क्षेत्रों को कब्जे में लेकर कार्रवाई शुरू कर दी। पुलिस ने पुल से गुजरने वाले रास्तों को रोक दिया, साथ ही पुल पर यान वाहनों की आवाजाही बंद कर दी गई। इसके साथ ही पुलिस ने पुल व उसके आसपास बम की तलाश शुरू कर दी। जलपाईगुड़ी के अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक श्रीकांत जगन्नाथ ने बताया कि आज दोपहर को पुलिस कंट्रोल रूम में तीस्ता नदी पर बने पुल को बम से उड़ाने की धमकी भरा फोन आया था। इस फोन के आने के बाद पुलिस हरकत में आई और बॉम्ब स्क्वाड के दस्ते के जवानों को साथ लेकर तीस्ता नदी पर बने पुल के आसपास के इलाकों को अपने नियंत्रण में लेकर जांच शुरू कर दी। जलपाईगुड़ी के पुलिस अधीक्षक अभिषेक मोदी ने टेलीफोन पर बताया कि इस घटना के सिलसिले में एक युवक को गिरफ्तार किया गया है। साथ ही उन्होंने कहा कि सुरक्षा के लिहाज से पुल के आसपास पुलिस फोर्स तैनात कर दी गई है।
সকালে কন্ট্রোল রুমে একটা ইনফরমেশন আসলো কি এখানে তিস্তা ব্রিজে বম প্লান্ট করা একটা বম প্লান্ট করা আছে এরকম ইনফরমেশন ছিল, ওটাই ইনফরমেশন আমি ভেরিফাই করার জন্য এখানে চলে আসলাম। ফিজিক্যালি ভেরিফিকেশন করার পরে এখানে কিছু পাওয়া গেল না। এখন এক্সপার্ট টিম আমার এখন খোঁজ খবর নিচ্ছে। এখন তো মানে ফিজিক্যালি কিছু পাওয়া গেল, ওর বাকি তদন্ত আগে চলছে। হ্যাঁ, বম স্কোয়াডে এসে এখানে চেক করছে। এখানে আমার যে প্রাইমারি জেলার টিম আছে ওটা প্রাইমারি এখন চেক করে নিল, এখন এক্সপার্ট টিম যে আছে ওটা চলে আসবে, ওর এখন ওটা পুরো স্যানিটাইজ করে দেবে।
भारत में भी Coronavirus का प्रकोप तेजी से फैलता जा रहा है। इस बीच कोविड-19 का संक्रमण पश्चिम बंगाल के उत्तर बंगाल पर भी अपना कब्जा जमा चुका है और यहां तक कि पहाड़ी क्षेत्र भी इससे अछूते नहीं है। लगभग 2 महीने पहले Kalimpong की एक महिला को कोरोना संक्रमण की पुष्टि की गई थी और उनकी मृत्यु भी हो गई थी और उनके परिवार के अन्य सदस्य कोरोना संक्रमण से उभर चुके हैं और स्वस्थ हो चुके हैं। अब Kalimpong में 2 महीने के बाद 2 कोरोना पॉजिटिव मामलों की पुष्टि की गई है। Kalimpong जिले के 2 कोरोना पॉजिटिव लोगों में से एक नेमोंग की 70 वर्षीय महिला है और जो हाल ही में दिल्ली से अपने गृह क्षेत्र पहुंची थी, और दूसरी समथार की 60 वर्षीय महिला है जिनकी यात्रा इतिहास की छानबीन की जा रही है। 23 मई के दिन दोनों के लार के नमूने जांच के लिए उत्तर बंगाल मेडिकल कॉलेज व अस्पताल भेजा गया था और कल दोनों का रिपोर्ट्स पॉजिटिव पाया गया। इसी तरह कुछ दिनों पहले सोनादा से 2 और करशंग से 2 कोरोना पॉजिटिव मामलों की पुष्टि की गई थी और सभी को सिलीगुड़ी के कोविड अस्पताल में भर्ती किया गया है, जहां उनका इलाज चल रहा है। SKM पार्टी के कोषाध्यक्ष केशव अग्रवाल ने आज गंगटोक में स्थित सम्मान भवन में मुख्यमंत्री प्रेम सिंह तामांग से मुलाकात की और वैश्विक महामारी Coronavirus से लड़ने के लिए सरकार के प्रयासों का समर्थन करते हुए SKM पार्टी की तरफ से 10 लाख रुपए और व्यक्तिगत पहल पर केशव अग्रवाल ने मुख्यमंत्री राहत कोष में 2 लाख रुपए का अनुदान कर 2 चेक मुख्यमंत्री को सौंपे। मुख्यमंत्री ने उनके इस योगदान के लिए आभार व्यक्त की है। कूचबिहार में कोरोना के 16 नए मामले, कल रात 26 ठीक हुए। कूचबिहार जिले में कोरोना के 16 नए मामले सामने आए हैं। इनमें 4 व्यक्ति पॉलिटेक्निक कॉलेज में quarantine सेंटर में थे। इसे लेकर फिलहाल कूचबिहार जिले में कोरोना मरीजों की कुल संख्या 132 हो गई है। गौरतलब है कि इनमें 26 लोगों की दूसरी बार की गई जांच की रिपोर्ट नेगेटिव पाई गई है। इसके बाद जिले में फिलहाल कोरोना संक्रमित लोगों की कुल संख्या 106 हो गई है। जिला प्रशासन सूत्र के अनुसार नए सिरे से कोरोना संक्रमित पाए गए लोगों में अधिकतर प्रवासी श्रमिक है। हालांकि कल रात जिले के 26 कोरोना मरीज स्वास्थ्य विभाग की ओर से पूरी तरह स्वस्थ घोषित किए गए। इन लोगों को कल रात ही सिलीगुड़ी के कोविड अस्पताल से छुट्टी दे दी गई। वे सभी कूचबिहार लौट आए हैं।
Coronavirus की रफ्तार देश में लगातार अपने चरम सीमा पर है। ऐसे में देश के तमाम राज्य इसकी चपेट में आ चुके हैं। एक बार फिर से सिक्किम में कोरोना संक्रमित मरीज की पुष्टि की गई है। उक्त संक्रमित व्यक्ति की ट्रैवल हिस्ट्री रही है। वहां दिल्ली से 25 तारीख को अपने गृह राज्य सिक्किम पहुंचे थे। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार उनमें Coronavirus के लक्षण नहीं देखे गए थे और उन्हें सिक्किम के माइनिंग फैसिलिटी quarantine सेंटर में रखा गया था, जिसके बाद उनकी स्वैब सैंपल्स जांच के लिए भेजी गई थी और जो पॉजिटिव पाई गई है। बताया यह भी जा रहा है कि दो लोग जो उनके कांटेक्ट में आए थे उनके रिपोर्ट्स नेगेटिव पाई गई है और उनके संपर्क में आने वाले सभी लोगों की जांच के सैंपल्स आ गए हैं जो नेगेटिव पाई गई है। ऐसे में अब सिक्किम में COVID-19 की पॉजिटिव केस की संख्या कुल 2 हो गई है। दोनों ही असिम्प्टोमेटिक है। अलीपुरद्वार जिले में कोरोना के 2 नए मामले, दोनों 17 दिनों से quarantine सेंटर में थे। अलीपुरद्वार जिले में कोरोना के 2 नए मामले सामने आए हैं। इनमें एक प्रवासी श्रमिक व एक महिला शामिल है। वे लोग कोलकाता से अपने गृह क्षेत्र पहुंचे थे और पिछले 17 दिनों से यहां quarantine सेंटर में रह रहे थे। 21 मई को कोरोना जांच के लिए इनका सैंपल्स लिया गया था। कल रात इनका रिपोर्ट पॉजिटिव पाई गई। बुधवार सुबह दोनों को तापसी खाता आयुष प्री कोविड अस्पताल ले जाया गया। दूसरी ओर जिला स्वास्थ्य विभाग के अनुसार फिलहाल दोनों स्वस्थ है।
लेते हैं थोड़ा सा ब्रेक, फिर मिलेंगे ब्रेक के बाद।
100% आयुर्वेदिक दमा दमन किट प्राप्त करें और अपने फेफड़ों को बिना किसी दुष्प्रभाव के घातक वायरस से लड़ने की शक्ति बढ़ाएं। फेफड़ों की ताकत बढ़ाने और साथ ही साथ एलर्जी, खांसी या फिर ब्रोंकाइटिस और अस्थमा जैसी बीमारियों से भी लड़ने के लिए राहत देती है दमा दमन किट। इस किट में आप पाएंगे दमा दमन सिरप, दमा दमन चूर्ण, दमा दमन हर्बराज हर्बल टी, जिसका मूल्य है 750 और आपको देने हैं सिर्फ 700 रुपए। Contact number 8597738095।
आपके विजुअल एडवर्टीजमेंट के लिए sk live ही बेस्ट ऑप्शन है। sk live का इस क्षेत्र में 24 घंटा टेलीविजन, एंड्रॉयड ऐप और वेबसाइट पर प्रसारण होता है। सोशल मीडिया पर भी हम उपलब्ध हैं। हमारी व्यूअरशिप 9 लाख से अधिक है। सिक्किम हैथवे और NXT digital पर, दार्जिलिंग और Kalimpong में दोनों हैथवे और CCN setup box पर, क्लामपुर से लेके मैनागुड़ी हैथवे पर, सिटी केबल पर सिलीगुड़ी और आसपास, नक्सलबाड़ी से पानी टंकी तक NXT digital में। तो सोचिए नहीं, कॉल करें 7908554308।
बारिश के मौसम की शुरुआत के बाद आने वाले दिनों में संभावित प्राकृतिक आपदाओं और नुकसान पर जीटीए के अध्यक्ष अनित थापा की अध्यक्षता में आज Kalimpong के जिला प्रशासन और पूरे लाइन विभाग के अधिकारियों के बीच एक सतर्कता बैठक आयोजित की गई। Kalimpong के Kalimpong के ट्रेजरी कॉन्फ्रेंस बिल्डिंग में हुई बैठक में जीटीए के प्रधान सचिव सुरेंद्र गुप्ता भी मौजूद थे। जिला प्रशासन के पक्ष से जिलापाल आर विमला, अतिरिक्त जिलापाल, जिला मुख्य चिकित्सा अधिकारी तथा संबंधित लाइन डिपार्टमेंट अधिकारियों की उपस्थिति रही थी। बैठक में COVID-19 के मामलों की बढ़ती संख्या, जिसमें प्राकृतिक आपदा शामिल है, और इस संबंध में रणनीतियों पर चर्चा की गई। बैठक के बाद अध्यक्ष अनित थापा, जिला आयुक्त और अन्य शीर्ष अधिकारियों ने राज्य के पर्यटन मंत्री गौतम देव और अन्य अधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से एक अन्य बैठक में भाग लिया। पत्रकारों से मुखातिब होते हुए गोरखालैंड क्षेत्रीय प्रशासन के चेयरमैन अनित थापा ने बैठक की अधिक जानकारी दी है।
यो अब कोभिडको इस्यु सँगसँगै अब अरू इस्यु पनि हामीले हेर्नुपर्छ। अब तपाईँहरूलाई याद छ हाम्रो हिल्स एरियामा रेनी सिजनले धेरै डिजास्टर ल्यायो, त्यसको लागि हाम्रो यो आउने रेनी सिजनलाई चाहिँ हाम्रो यो एडमिनिस्ट्रेटिभ प्रिपेरेसन मिटिङ हो। हेर्नुहोस्, पहाडमा मात्रै संसारमै यसको बढेर गइरहेछ अनि भारतभरि नै धेरै तपाईँहरूले हेर्नुहुँदैछ बढ्दैछ। त्योभन्दा त हामीले अब हाम्रो डिस्ट्रिक्ट Kalimpong डिस्ट्रिक्ट दार्जिलिङ डिस्ट्रिक्टमा त धेरै अरूको इक्विभ्यालेन्टमा धेरै कम थियो हेर्नुहोस्। अनि प्रिपेरेसन तपाईँहरूलाई दिनुहुन्छ डे टु डे। अब हाम्रो कोभिड हस्पिटल सायद 8-10 दिनमा हामी कम्प्लिट गरेर मतलब सुरु पनि गर्छौँ। अनि Kalimpong मा हामीले गोरुबथानमा पनि हामीले अहिले भर्खर जुन हाम्रो गोरुबथानको पारिजात गेस्ट हाउस छ त्यहाँ अब डिएम म्याडम पनि भिजिट गर्नु जानुहुँदैछ। किन सिएम म्याडमले एटलिस्ट जिटिएमा 3टा कोभिड हस्पिटल चाहिँ बनाउनु भनेर ओभर the phone हामीलाई अहिले भन्नुभएको छ, अस्तिको दिन मलाई फोन आएर। र हामी अझै कोभिड हस्पिटल बढाउने प्रिपेरेसनमा छौँ र प्रिपेरेसन गर्दैछौँ, लागिरहेछ। तर अब अलिकति अब कोभिडसँग बाँच्ने प्र्याक्टिस पनि गर्नुपर्ने रहेछ हेर्नुहोस्, किन यसको मेडिसिन कहिले निक्लिन्छ, भ्याक्सिन कहिले निक्लिन्छ हामीलाई थाहा पनि छैन। सधैँभरि अब कोभिडकै पछि लागेर रेगुलर जिन्दगी नै सकिन आँट्यो हेर्नुहोस्। अब मैले सुन्दा दार्जिलिङमा जुन होटल अनर एसोसिएसनले एउटा प्रेस मिट गर्यो, उहाँहरूको पनि बुझ्नुपर्छ मैले। अब कति यो lockdown पिरियडको 30% पेमेन्ट दिएर उनीहरू जुलाईदेखि नै होटलै बन्द गर्छ भन्ने छ, हिजो मात्रै घोषणा भएको थियो। अब त्यो होटल बन्द हुँदाखेरि 10,000 हाम्रो दाजुभाइहरू बेकारी हुन्छ र बेकारी भएपछि उनीहरूको घरमा इफेक्ट हुन्छ। अन्त यो स्थिति आउँदैछ। त्यसैले म होटल ओनर एसोसिएसनमा रिक्वेस्ट गर्छु, अहिले मतलब कुनै कुरा पनि डिसिसन लिनुभन्दा अगाडि एउटा डिस्कसन गरेर डिसिसन लिनुहोस्। फ्ल्याट तपाईँहरू प्रेसमा आएर डिसिसन नलिनुहोस्। तपाईँहरूलाई पनि थाहा छ, तपाईँहरूलाई पनि धेरै मार्का परिरहेको छ, तपाईँहरूको पनि बुझ्नुपर्छ हामीले। तर केही न केही एउटा मिडवे।
Coronavirus की रफ्तार देश में लगातार रूप में बढ़ती जा रही है। देश में केंद्र सरकार एवं राज्य सरकारों के द्वारा इसके बढ़ते संक्रमण को रोकने के लिए lockdown 4 चरणों तक लगाई गई थी। lockdown के समय अवधि गरीब व असहाय लोगों के बीच खाद्य संकट आन पड़ा था। इस बीच लोगों की सेवा के लिए आम लोग से लेकर राजनीतिक पार्टियां भी अपने सामर्थ्य के अनुसार भाग ले रही है। आज सिलीगुड़ी के माटीगाड़ा अंतर्गत बालासन कॉलोनी इलाके में राज्य तृणमूल महिला कांग्रेस के द्वारा खाद्य सामग्रियां लोगों के बीच प्रदान की गई।
এটা রাজ্য তৃণমূল মহিলা কংগ্রেসের সহযোগিতায় আজকে দার্জিলিং জেলা তৃণমূল মহিলা কংগ্রেসের কর্মসূচি।
মাটিগাড়ার ব্লকের 18 খাই জিপি বালাসন কলোনিতে, বালাসন বাজারে আমরা আজকে এই প্রোগ্রামটা করছি। মাস্ক আমরা দিচ্ছি, আমরা স্যানিটাইজার দিচ্ছি, বলছি লোককে, আমরা আজকে দিলাম একটা, ওরা ইউজ করলো ফেলে দিল, সেরকম করে তো হবে না। যেরকম স্বাস্থ্যবিধি মেনে, সরকারি স্বাস্থ্যবিধি মেনে যেভাবে বলছে সেভাবে সবাইকে করতে হবে, সেটাও আমরা এখানে সবাইকে বলছি।
15 लाख के गांजे के साथ दो गिरफ्तार, मक्के की बोरी में छिपाकर की जा रही थी तस्करी। जलपाईगुड़ी कोतवाली थाने की पुलिस ने एक बार फिर भारी परिमाण में गांजे के साथ दो तस्कर को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने बताया, बुधवार को जलपाईगुड़ी के पहाड़पुर मोड़ इलाके में अभियान चलाकर एक ट्रक से करीब 250 किलो गांजा जब्त किया गया। गांजे के पैकेट्स मक्के की बोरी के भीतर छिपा कर रखे गए थे। जब्त गांजा का बाजार मूल्य करीब 15 लाख रुपए बताए जा रहे हैं। पुलिस ने चालक व खलासी को गिरफ्तार कर लिया है। प्राथमिक जांच के बाद पुलिस ने बताया कि धूपगुड़ी व माथाभंगा इलाके से गांजे को तस्करी के लिए ले जाया जा रहा था। गौरतलब है कि सिलीगुड़ी धूपगुड़ी राष्ट्रीय राजमार्ग से हाल के दिनों में गांजे की तस्करी काफी बढ़ गई है। एक के बाद एक पुलिस छापेमारी कर भारी परिमाण में गांजा जब्त कर रही है। इससे पहले भी पुलिस ने इस मार्ग से तस्करी की जा रही भारी परिमाण में गांजा जब्त किया था। पुलिस घटना की जांच शुरू कर दी है। इसके साथ ही पुलिस इस बात का पता लगा रही है कि गांजा की तस्करी के साथ और कौन कौन जुड़ा हुआ है।
যাচ্ছিল ভুট্টা বোঝাই বস্তার মধ্যে 47 প্যাকেট গাঁজা উদ্ধার করা হয়েছে এবং ওই গাড়িতে ছিল আলমগীর মণ্ডল এবং টিঙ্কু মণ্ডল নামে দুজনকে গ্রেপ্তার করা হয়েছে। এরপর আইনগত ব্যবস্থা নেওয়া হবে।
कंटेनमेंट जोन को किया गया सैनिटाइज, विधायक व प्रशासनिक अधिकारियों ने किया दौरा। उत्तर दिनाजपुर जिले के करनदिघी ब्लॉक में Coronavirus संक्रमित मरीजों की संख्या 32 पहुंच गई है। करनदिघी ब्लॉक के कामरतार गांव को कंटेनमेंट जोन में रखा गया है, लेकिन इस बीच विधायक मानवदेव सिन्हा, तृणमूल कांग्रेस के जिलाध्यक्ष कन्हैयालाल अग्रवाल, करनदिघी थाने के आईसी मलय मजुमदार, STSC cell के अध्यक्ष रमेश सिन्हा ने गांव का दौरा किया। साथ ही इस इलाके में सड़कों, कामरतार स्कूल सहित मस्जिद मदरसों को सैनिटाइज किया गया। करनदिघी के विधायक ने कहा कि बाहर से जो लोग आए हैं उनके कारण Coronavirus संक्रमण ज्यादा फैला है। बाहर से आने वाले लोगों को 14 दिनों के quarantine में रखने के बाद घर जाने की अनुमति दे दी गई है। दूसरी तरफ सभी संक्रमितों का इलाज चल रहा है। उन्होंने बताया कि गांव के 500 प्रभावित परिवारों में चावल से लेकर सब्जियां समेत आदि सामग्रियां भी प्रदान की गई।
সেই হিসাবে এখানে আজকে যারা আক্রান্ত হয়েছে, এমনকি তার পাশাপাশি যারা এখানকার বাসিন্দা, টোটাল 400 জনকে আজকে চাল, পটল, বেগুন, ভেন্ডি, কাঁচা লঙ্কা, পেঁয়াজ, মিষ্টি কুমড়া এগুলো দেওয়া হলো 40টা পরিবারকে। আর মাছ একটা করে প্রত্যেককে মাছ দেওয়া হয়েছে। তার পাশাপাশি আজকে ফায়ার ব্রিগেড থেকে আমরা এই কারণে এসেছি, যেহেতু এটা একটু কয়েকটা ধরা পড়েছে, সেই জন্য স্যানিটাইজ করে দিচ্ছি। হাটখোলাটা মসজিদটা করাবো, তার সঙ্গে একটা শান্তিপুর বলে একটা বাজার আছে সেটাও করাবো, তার পাশে একটা মসজিদ আছে সেটাও করাবো। এই উদ্দেশ্যে অর্থাৎ কামারতলবাসী যেন সুস্থভাবে থাকতে পারে, সুস্থভাবে জীবনযাপন করতে পারে, সেই উদ্দেশ্যে আজকে এই উদ্যোগ। এই উদ্যোগ নিয়ে এখন আমাদের এখানে উপস্থিত ছিলেন এআইটিসির জেলা সভাপতি কানহাইয়ালাল আগরওয়াল মহাশয়। উনি ব্যস্ততার জন্য হয়তো উনি চলে গেলেন। যাই হোক, আমরা এখন স্যানিটাইজ করবো, স্যানিটাইজ করে আর বাকি কিছু বিতরণ আছে সেটা আমরা।
भाजपा ने साइकिल दिवस पर निकाली रैली, प्रदूषण कम करने के लिए काफी मददगार है साइकिल। पूरे राज्य के साथ साथ मालदा जिले में भी बुधवार को भाजपा किसान मोर्चा की ओर से पर्यावरण बचाने एवं प्रदूषण कम करने के संदेश के साथ साइकिल दिवस का पालन किया गया। इस अवसर पर आज भाजपा के किसान मोर्चा के सदस्यों ने साइकिल रैली निकाली। आज ओल्ड मालदा शहर के विभिन्न इलाके में भाजपा समर्थकों की ओर से साइकिल रैली निकाली गई। lockdown के बीच social distancing का पालन करते हुए मुंह पर फेस मास्क पहनकर काफी संख्या में भाजपा समर्थकों ने साइकिल रैली में हिस्सा लिया। रैली में शामिल भाजपा नेताओं ने कहा कि वर्तमान समय में पर्यावरण बचाना अत्यंत आवश्यक है, इसके लिए प्रदूषण को कम करना बेहद आवश्यक है। साइकिल के इस्तेमाल से प्रदूषण में कमी आती है। इसके साथ ही उन्होंने लोगों से गाड़ियों का इस्तेमाल कम करने का आह्वान किया। बहुत अधिक आवश्यकता पड़ने पर ही गाड़ियों का इस्तेमाल करने की वकालत की गई।
বার্তা দিতে চাই, পরিবেশ সুস্থ থাকুক। তাই আমরা পরিবেশ দিবসের একটা চিন্তাধারা নিয়েই আমরা সাইকেল দিবসটা পালন করছি 3রা জুন থেকে। এটা 2018 সালে দিল্লিতে ভেঙ্কাইয়া নাইডুজি তিনি প্রথম করেছিলেন এবং আজকের বার্তা সারা রাজ্যব্যাপী বিভিন্ন ব্লক অঞ্চল বুথ লেভেলে অল্প অল্প, যেহেতু আমাদের রাজ্য থেকে নির্দেশ আছে কোথাও র্যালি হবে না, কোথাও মিটিং হবে না, আমরা সাইকেল নিয়ে কোথাও ডিস্টার্ব করবো না, আমরা সোশ্যাল ডিস্টেন্স আমরা মেনটেন করে সামাজিক দূরত্ব বজায় রেখে আমরা সাইকেলটাকে নিয়ে ধীরে ধীরে চালিয়ে যাব। মানুষকে বলতে আমরা চাই যে আপনারা সাইকেল চালান, দুর্ঘটনা থেকে বাঁচুন, পরিবেশ থেকে আপনারা সুস্থ রাখার জন্য আপনারা থাকুন, দেহকে সুস্থ রাখার জন্য সাইকেল চালান। এই হচ্ছে আমাদের সাইকেল দিবসের বার্তা। পরিবেশ রেখেছি, পরিবেশ বান্ধব সাইকেল যুগ যুগ জিও। আমরা বার্তা রেখেছি বিশ্ব সাইকেল দিবসের আহ্বান, পরিবেশ বান্ধব সাইকেল চালান। এই সব আমাদের বার্তা। মানুষের কাছে একটাই বার্তা দিতে চাইছি যে পরিবেশ সুস্থ রাখার জন্য যে হারে জ্বালানি আজকে আমাদের এই পলিউশন ঘটাচ্ছে, সেটা তো কিছুটা কমবে।
चाय बागान से विशालकाय अजगर बरामद। अलीपुरद्वार जिले के डुवर्स के कार्तिका चाय बागान से बुधवार को एक विशालकाय अजगर बरामद किए जाने से पूरा इलाके में सनसनी फैल गई। जानकारी के अनुसार आज सुबह चाय बागान के 12 नंबर सेक्शन में काम कर रहे श्रमिकों ने एक विशालकाय अजगर देखा। बागान प्रबंधन ने बक्सा बाघ परियोजना के उत्तर रायडक रेंज के अधिकारियों को इसकी सूचना दी। वनकर्मी मौके पर पहुंचकर अजगर को पकड़कर उसे अपने साथ ले गए। अजगर के पकड़े जाने पर चाय बागान श्रमिकों ने राहत की सांस ली है।
अच्छा, अभी मुझे जैसा पता चला कि यहाँ पे पाइथन निकला है और हमने जो है फॉरेस्ट टीम को बुलाया उसकी रेस्क्यू करने के लिए और पकड़ भी लिया, रेस्क्यू करके ले गए। तो ये बहुत ही बड़ा पाइथन था, ये करीबन अराउंड 6 फीट रहा होगा, इसकी लेंथ जो है 6 फीट थी और किसी को कोई क्षति नहीं पहुंचा, सभी लोग किसी को कोई इंजरी नहीं हुआ।
कितना नंबर में? अच्छा।
हाँ, भीड़ काफ़ी जमा हो गई थी और सब ठीक रहा बढ़िया से।
आज के लिए बस इतना ही और मुझे दीजिए इजाजत और देखते रहिए sk live, आपका समय आपकी खबर। धन्यवाद।